आदरणीय साथियों, प्रणाम। आइए इस वीडियो में हम अमिट स्याही लगाने के नियमों के बारे में जानकारी प्राप्त करें। साथियों, सामान्यतः जो मतदाता मतदान करने के लिए हमारे मतदान केंद्र पर आते हैं, हम उनके बाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर अमिट स्याही लगाते हैं। बायां हाथ यानी उल्टा हाथ, लेफ्ट हैंड जिसको आप अंग्रेजी में कहते हैं, और तर्जनी अंगुली मतलब अंगूठे के बिल्कुल पास वाली अंगुली को हम तर्जनी अंगुली कहते हैं। तो अधिकांश मतदाता जो मतदान केंद्र पर आते हैं वो सामान्य रूप से एक मतदाता के तौर पर आते हैं और हम उनके बाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर अमिट स्याही लगा देते हैं। लेकिन दो विशेष प्रकार के मतदाता हैं जिनके अंगुली के संदर्भ में अलग व्यवस्था है। यदि कोई मतदाता अशक्त है, दृष्टिबाधित है, जिसको हम अंधे और निशक्त मतदाता कहते हैं, यदि वो मतदाता मतदान करने के लिए आते हैं और साथ में वो साथी को लेकर आते हैं, अर्थात साथी की सहायता से मतदान करते हैं, तो ऐसे साथी की दाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर अमिट स्याही लगाई जाती है और अंधे और अशक्त मतदाता जो मतदान करने के लिए आए हैं उनके बाएँ हाथ की तर्जनी अंगुली पर स्याही लगाई जाती है। यानी दोनों की ही अंगुलियों पर स्याही लगाई जाती है। फ़र्क ये है कि अंधे और निशक्त मतदाता के बाएँ हाथ की तर्जनी पर और साथ में जो साथी आए हैं उनके दाएँ हाथ यानी सीधे हाथ यानी राइट हैंड की तर्जनी अंगुली पर हम स्याही लगाते हैं। यदि प्रॉक्सी के माध्यम से मतदान किया जा रहा है तो ऐसे प्रॉक्सी के बाएँ हाथ की मध्यमा अंगुली यानी जो सबसे बड़ी अंगुली है उस पर हम अमिट स्याही लगाते हैं। प्रॉक्सी के बारे में तो अब तक आप जान ही गए होंगे। कुछ ऐसे मतदाता होते हैं जिन्हें हम सी एस वी यानी क्लासिफाइड सर्विस वोटर के तौर पर जानते हैं। वे अपनी सेवाओं के कारण मतदान करने के लिए मतदान केंद्र पर नहीं आ पाते हैं, तो उन्हें भारत निर्वाचन आयोग की तरफ से यह अधिकार प्राप्त हुआ है कि वे अपने प्रॉक्सी यानी प्रतिनिधि के माध्यम से मतदान कर सके। तो ऐसी स्थिति में प्रॉक्सी मतदान करने के लिए आते हैं और प्रॉक्सी के बाएँ हाथ यानी उल्टे हाथ यानी लेफ्ट हैंड की मध्यमा अंगुली यानी सबसे बड़ी अंगुली पर हम अमिट स्याही लगाते हैं। साथियों, कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि किसी मतदाता के बाएँ हाथ में तर्जनी अंगुली न हो। यदि ऐसा है तो हम उसके पास की अंगुली में अमिट स्याही लगा देंगे यानी मध्यमा अंगुली में, और यदि मध्यमा भी नहीं हुई तो फिर हम उसके पास की अंगुली में, जिसको हम अनामिका अंगुली कहते हैं, उस पर हम स्याही लगा देंगे। वो भी नहीं हुई तो हम कनिष्ठा पर स्याही लगा देंगे, और वो भी नहीं हुई तो हम अंगूठे पर स्याही लगा देंगे।
कहने का तात्पर्य है कि पहले बाएं हाथ में ही उपलब्ध किसी अन्य अंगुली पर स्याही लगा देंगे यदि तर्जनी अंगुली नहीं है, और बाएं हाथ में कोई अंगुली है ही नहीं तो हम दाएं हाथ की तर्जनी अंगुली पर स्याही लगाएंगे, और दाएं हाथ में भी तर्जनी अंगुली नहीं है तो दाएं हाथ में जो भी अंगुली होगी उस पर हम स्याही लगा देंगे। मान लीजिए किसी मतदाता की अंगुलियां ही नहीं हैं तो हम उसके बाएं हाथ के ठूंठ पर स्याही लगा देंगे। इस तरह से यह अमिट स्याही लगाने का जो नियम है वो मैंने आपको बताया। अमिट स्याही कैसे लगाई जाती है इसको आप यहाँ पर दिए गए चित्र में देख पा रहे हैं। बाएं हाथ की तर्जनी अंगुली का जो नाखून वाला हिस्सा है उसके पहले का जो एक आड़ी रेखा होती है या मोड़ होता है जिसको हम कहते हैं, वहाँ से स्याही लगाना शुरू करके नाखून के आखिरी सिरे तक स्याही की लाइन खींची जानी चाहिए, जैसा आप चित्र में भी देख रहे हैं। इस तरह से स्याही यह लगाई जाती है साथियों। अंग्रेजी में इसे indelibleink कहते हैं। जब कोई भी मतदाता मतदान अधिकारी क्रमांक एक के बाद से अपनी पहचान सुनिश्चित करके मतदान अधिकारी क्रमांक दो के पास पहुंचते हैं तो सबसे पहले मतदान अधिकारी क्रमांक दो को उस मतदाता की अंगुली को चेक करना चाहिए कि उस पर पहले से कोई स्याही का निशान तो नहीं है। साथ ही यह भी चेक करना चाहिए कि उस पर कोई केमिकल या कोई चिकना पदार्थ तो नहीं लगा है। यदि ऐसा है तो पास में उपलब्ध कपड़े की सहायता से उस अंगुली को साफ करना चाहिए और उसके बाद अमिट स्याही लगा देना चाहिए। पहले अमिट स्याही लगाकर बाद में मतदाता रजिस्टर में हस्ताक्षर आदि का कार्य करवाना चाहिए ताकि इस बीच में अमिट स्याही पूरी तरह से सेट हो जाए, पूरी तरह से सूख जाए और मतदाता चाह कर भी उसे मिटा न पाए। आशा है अमिट स्याही को लगाने से संबंधित नियमों पर आधारित यह वीडियो आपको उपयोगी लगेगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए आप चैनल के साथ जुड़े रहिए और यह भी बताइए कि निर्वाचन के संदर्भ में किस विषय पर आपको वीडियो की आवश्यकता है। यह भी कृपया बताने का कष्ट करें कि आप कहाँ के, कौन सी विधानसभा के निर्वाचन कार्य में लगे हुए अधिकारी कर्मचारी हैं। मुझे यह महत्वपूर्ण बात आप तक पहुंचाने का अवसर देने के लिए करियर एडवाइस चैनल की संचालिका प्रीति गुलवानिया जी जी और उनकी परिश्रमी टीम के प्रति बहुत बहुत आभार। आप सभी को शुभकामनाएं। नमस्कार।